बाई सीरिल इश्कबाज में लीजे हो रही है मूँ दिखाई शादी के बाद की पहली रस्म होती है लेकिन मसे की बात तो यह है कि हमारे इश्कबाज यानि की शिवांच बेठे हैं मूँ फुला कर थैंक्फुली नई नवेली दुलहन की मूँ दिखाई होती नहीं तो ऐसा बावा चेहरा देखकर किसको खुशी होने वाली है कि अ कि अ झार खुशी होती है इश्क बाश शिवांश की नई नविली दुलहन मननक की हो रही है मुह दिखाई की रस्म और इस मुह दिखाई के लिए मननक लाल साड़ी पहन कर माथे पर चुनरी ओड़ कर और सुनेहरे लंबे जुम के पहन कर जब सीडियों से उतरी तब लोगों को तो ऐसा ही लगा होगा कि जन्नत से उतर रही परी ने शिवांश की मानो सारी मन्नते पूरी कर दी है मगर ऐसा नहीं है शिवांश का मुप भूला हुआ है वो कभी नहीं खुश होते हैं अगर मैं फ्रेम में हूँ नानियों और घरवालों ने बहु को स्विकार कर लिया मगर शिवांश मन्नत को कुबल कैसे कर सकता है किन्तु परंतु मिडिया ने जब सवाल बरसाए तो उन्हें जबाब देने के लिए उसे मन्नत की मांग भरनी पड़ी और अब मन्नत के कानों के जुमके की मार भी खानी पड़ेगी वो इसलिए भरी क्योंकि पिये ने बोला वरना वो नहीं करते बड़े लॉंग हीरिंग्स है लॉंग हीरिंग्स इसलिए है बिकोज ये एक रॉमांटिक मोमेट होने वाला है जिससे शिवांच को इससे चोट लगेगी ऐसे शिवांच और मन्नत के बीच ये नफरत भरी प्रेम कहानी यूँ ही आगे बढ़ती रहेगी नफरत दीरे दीरे प्यार में बदल जाएगी जैसे हर सिरियल में होता है इस सिरियल में भी पहले हुआ था शिवाय अनिका के साथ सबको यादी होगा हाँ भई कहानी वही तो है मुंबई से कलिम सल्माने की रिपोर्ट